हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 इनसाइडर का न्यू अपडेट आया है डबल टू फाइव नाइन एट, इसके बारे में बात करेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले करंट वर्जन दिखा देता हूँ। करंट वर्जन कौन सा है अभी आप इस तरह से चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा करंट वर्जन। अभी मैं आपको इसको अपडेट करके दिखाऊंगा। अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा विंडो अपडेट के ऊपर, या नहीं तो आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड में यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो अपडेट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे चेक अपडेट देखिएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे अपडेट आ चुका है डबल टू फाइव नाइन एट, आपको यहाँ पे दिख जाएगा डबल टू फाइव नाइन एट, यही आज के डेट में रिलीज हुआ है। अब आपको install करने के लिए क्या करना है, डाउनलोड और install के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से डाउनलोड और install होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको वेट करना है। डाउनलोड और इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद इस तरह से रीस्टार्ट होने वाला विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रीस्टार्ट नाउ के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे भी कुछ टाइम लगता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे रीस्टार्ट होने के टाइम पे आपको वेट करना है। दो बार रीस्टार्ट होगा और ऑटोमेटिक वो अपडेट हो जाएगा। तो ये सारा प्रोसेस ऑटोमेटिक होगा, बस आपको वेट करना है।
रीस्टार्ट होने के बाद ये अपडेट हो जाएगा। अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, इसका वर्जन दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये अपडेट हो चुका है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा डबल टू फाइव नाइन एट, यही आज के डेट में अपडेट आया है। तो इस तरह से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे इस अपडेट में क्या क्या नया आया है, क्या क्या बग फिक्स हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे। पहला अपडेट ये आया है कि इसका आईएसओ रिलीज कर दिया। अब आप इसका ऑफिशियली साइट से यहाँ से आप आईएसओ डाउनलोड कर सकते हैं। इस पेज के ऊपर आएंगे, आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप आईएसओ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप कंफर्म पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे आप क्लिक करके आईएसओ डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये रिलीज हो चुका है आईएसओ इसका। तो पहला अपडेट ये था इसके अंदर। दूसरा अपडेट ये है कि ये चाइना के अंदर लेनोवो लैपटॉप के अंदर ये अपडेट मिलना शुरू हो जाएगा। तीसरा अपडेट ये है इसके अंदर कि ऑटो लॉन्चिंग लॉन्च कर दिया है। मान लीजिए ये शटडाउन करने से पहले कुछ फाइल आपका ओपन था, लेकिन उस फाइल को आपने क्लोज नहीं किए थे, लेकिन डायरेक्ट आप सिस्टम को शटडाउन कर दिए थे। इस केस में क्या होगा कि जब आप दोबारा स्टार्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक वो फाइल रीलॉन्च हो जाएगा। तो ये अपडेट इसके अंदर आया है। नेक्स्ट अपडेट ये है कि जो लोग अभी देव चैनल से बीटा चैनल पे शिफ्ट नहीं किए हैं तो अभी आप लोगों को मौका है। ये अपडेट अभी देव चैनल और बीटा चैनल दोनों पर रिलीज हुआ है। अभी भी आप देव चैनल से बीटा चैनल पे आप स्विच कर सकते हैं। तो ये अपडेट दोनों पर अवेलेबल है, देव चैनल पे भी अवेलेबल है और बीटा चैनल पे भी अवेलेबल है। नेक्स्ट अपडेट ये है कि यहाँ पे आप बैकग्राउंड सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो स्पॉटलाइट।
ये नया ऐड किया है, ये तभी आपको मिलेगा जब आप क्लीन इंस्टॉलेशन करते हैं, या नहीं तो कुछ लोगों को जब आप अपडेट करेंगे तो उस टाइम पे भी आपको ये मिल जाएगा। लेकिन जो क्लीन इंस्टॉल करेंगे उन लोगों को जरूर मिलेगा विंडो स्पॉटलाइट। इसके अंदर ये फायदा होगा कि आपको बैकग्राउंड अलग अलग चेंजेस होता रहेगा। इसके बाद इसके अंदर 4K background भी रिलीज कर दिया है, यानी 4K background भी आपको मिलेगा। तो ये नया फीचर इसके अंदर ऐड किया है। यदि आप यहाँ पे विंडो स्पॉटलाइट सेट करते हैं, इस तरह से विंडो स्पॉटलाइट सेट कीजिएगा। सेट करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे यहाँ पे आ चुका है स्पॉटलाइट का आइकन, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको यहाँ पे आइकन दिख जाएगा और ऑटोमेटिक ये बैकग्राउंड चेंज होता रहेगा। इस बैकग्राउंड के अंदर आपको 4K का इमेज भी मिलेगा। नेक्स्ट अपडेट टास्क बार से रिलेटेड है। टास्क बार में आपको टूल टिप वॉल्यूम आइकन मिल जाएगा। जब आप स्प्लिट साउंड करेंगे तो वहां पे आपको दिखेगा। इसके बाद जो अपडेट आया है आप सर्च पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको चेंजेस मिल जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे भी आपको चेंज हुआ मिल जाएगा, यानी ये अपडेट पिछले वाले अपडेट में ही हो चुका था, लेकिन जिन लोगों को नहीं मिला था उन लोगों को इस अपडेट में मिलना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट अपडेट मीडिया प्लेयर से रिलेटेड है। अभी आप यहाँ पे जाके सेटिंग पे जाइएगा। इसके बाद यहाँ पे आप वर्जन चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं ये वर्जन रिलीज हो चुका है। ये आज के डेट में लेटेस्ट वर्जन है, तो इसको आप जरूर अपडेट कर लीजिएगा, लेटेस्ट वर्जन आपको मिलेगा। अब आप टू डिफरेंट टाइप से यहाँ पे आप स्विच कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऊपर टाइप दिख जाएगा। यहाँ पे मान लीजिए यदि आप आर्टिस्ट पे स्विच करना चाहते हैं तो आर्टिस्ट पे स्विच कर सकते हैं, या नहीं तो आप एल्बम पे स्विच करना चाहते हैं तो एल्बम पे स्विच कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी आपको स्विच करने के लिए दिख जाएगा। इसके अंदर नया टूल भी आपको मिल जाएगा वीडियो इनहेंसर का। इस यहाँ से आप ब्राइटनेस और कंट्रास्ट कम ज्यादा कर सकते हैं। तो ये नया टूल इसके अंदर ऐड किया है और मीडिया प्लेयर का परफॉर्मेंस भी इसके अंदर सुधार मिलेगा आपको। और भी इसके अंदर अपडेट आया है, उस अपडेट को देखने के लिए यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं इसके अंदर बहुत सारा बग फिक्स हुआ है, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा वो क्या क्या लिस्ट है। यहाँ पे सारा लिस्ट आपको दिख जाएगा। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं क्या क्या बग फिक्स हुआ है। जो जो नया फीचर था वो मैं आपको बता दिया हूँ। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.